हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है जी? चलो सभी का हाल चाल बढ़िया होना चाहिए। तो मैं अपनी पूरी फैमिली से एक बार फिर सर हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करने के लिए आया हूँ। कल मैंने एक वीडियो डाली थी और बहुत सारे बच्चों ने कंट्रीब्यूट भी किया। पहले सबसे पहले उन्हीं को बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया और जिन्होंने इसको शेयर किया। बट बहुत सारे बच्चों को अब ये लग रहा है कि उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई, उनका फ़र्ज़ पूरा हो गया कि मैंने अगर कंट्रीब्यूट कर दिया, मैंने अपना हिस्सा दे दिया, सर ऐसे नहीं होगा। It means इस बच्चे की लाइफ हमें बचानी है, इस बच्चे की ज़िंदगी हमें बचानी है, इस बच्चे की लाइफ तभी बच पाएगी अगर हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करेंगे अच्छे से। It means अगर हमने कंट्रीब्यूट किया, वो एक हमारा छोटा सा पार्ट था और आपको मैंने कल भी कहा था कि हर एक बच्चा अगले 10 बच्चों को 20 बच्चों को ज़रूर बताएगा कंट्रीब्यूशन करने के लिए। सर एक बात मैंने सोच के बोला, हम कितनी वीडियोस या कितने स्टेटस अपने लगाते हैं। It means अगर हम एक दिन के लिए, एक दिन के लिए भी अगर इसका स्टेटस लगा लेंगे ना तो बहुत सारे बच्चों को पता लगेगा। मैं सिंपल सी बात करूँ, कई बच्चे कहते हैं सर हम अगर हम ग्रुप में डालते हैं ना तो दूसरे वाले लोग बोलते हैं तुम ग्रुप में क्या डाल रहे हो। मैं कह रहा हूँ एक बात सोच के बताओ, अगर मान लो उस ग्रुप के अंदर सौ मेंबर हैं, 90 मेंबर बोल रहा है कि तुमने ग्रुप में क्या डाला कि हमें कंट्रीब्यूट नहीं करना, बट अगर 10 मेंबर भी कंट्रीब्यूट करेंगे, मैं कह रहा हूँ पाँच मेंबर भी कंट्रीब्यूट करेंगे और एक मेंबर भी कंट्रीब्यूट करेगा ना सर, उसकी बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी इस बच्चे की। और अगर आप इस बच्चे के स्टेटस को, आप उसने फेसबुक पे कल मैंने इसका स्टेटस ध्यान से पढ़ा, उसने क्या लिखा है, wants to achieve something big. मतलब एक बच्चा एक ड्रीम लेके चला था कि मुझे इतना बड़ा अचीवमेंट लेनी है, बट वो ड्रीम उसका पूरा हो पाएगा नहीं हो पाएगा, सिर्फ एक मतलब वो कहते हैं कि हमें अपना कर्तव्य पूरा करना है सर। हमारा कर्तव्य तब पूरा होगा कि अगर हमने कंट्रीब्यूट किया, अगर हमने उसके लिए प्रे किया और अगर हमने कई लोगों को इसके बारे में बताया। मैं सिंपल सी ये बात कह रहा हूं, चाहे आप मेरी वीडियो शेयर करो या मत करो, बट अपने स्टेटस पे, अपने स्टेटस पे इंफॉर्मेशन जरूर डालो, क्योंकि जितनी हम इसकी जागरूकता उत्पन्न करेंगे उतना इस बच्चे के पास कंट्रीब्यूशन इकट्ठा होगा। और इस फैमिली, आप सोच के देखो इसकी फैमिली का इस टाइम क्या हो, हाल होगा सर। इसकी ना मतलब एक बच्चे की जिंदगी का सवाल है, उसके फैमिली के पेन को अगर आप थोड़ा सा फील करोगे ना तो आपको खुद ही लगेगा नहीं यार मुझे ये काम करना है, मुझे इसको शेयर करना है, मुझे हर जगह बताना है, ताकि मैं कह रहा हूँ दस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए कुछ भी। सर हमारी पचास हजार की फैमिली मेंबर हमारे यूट्यूब पे हैं। मैं कह रहा हूँ एक बच्चे, एक बच्चे ने कल लिखा भी था सर अगर पचास हजार मतलब है ना, पचास पचास रुपए कंट्रीब्यूट करे तो मेरे दिल में है पचास हजार मेंबर तो मतलब कंट्रीब्यूट कर ही नहीं पाएंगे। बट मैं कह रहा हूँ इसको हम जितना मैक्सिमम शेयर करेंगे, अगर वो सौ रुपए, दो सौ रुपए, हजार रुपए, दस हजार रुपए जितने भी कंट्रीब्यूट करेंगे, इस फैमिली, इस फैमिली के पास ना फंड इकट्ठा हो जाएगा। और बिलीव मी अगर इसका इलाज अगर हो गया और अगर ये बच्चा सही हो गया ना, उस दिन हमें इतनी सेटिस्फेक्शन होगी ना कि हमने इस बच्चे के लिए कुछ एक अपना कर्तव्य, एक जिंदगी अगर, अगर हम आए हैं तो हमने कुछ अच्छा काम किया था। तो प्लीज मैं दोबारा से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, एक बार फिर हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज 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 सर अपना कंट्रीब्यूशन जरूर दें।
और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी निभाएं। आपके व्हाट्सएप के जितने ग्रुप हैं, आपका स्टेटस है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, हर जगह ये बात होनी चाहिए कि हमें इस बच्चे की हेल्प करनी है। क्योंकि मैं कह रहा हूं यार, देखने वाला कुछ भी बोले, वो कहेगा कि मैं कंट्रीब्यूट नहीं करूंगा, बट उसमें से अगर एक बच्चा भी निकल के आ गया ना, एक पर्सन भी अगर निकल के आ गया कि मुझे सौ रुपए कंट्रीब्यूट करने हैं ना, तो बिलीव मी सर, ये बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी। ठीक है जी। तो मैंने आपको, मैं आपको स्टार्टिंग से क्लासेस के अंदर भी कहता हूँ यार कि एक अच्छा इंसान बनना है, डिग्री तो आ ही जाएगी, डिग्री कोई दिक्कत नहीं है। जब तक हम अच्छे इंसान नहीं बनेंगे ना, दिल से हमें सेटिस्फेक्शन नहीं आएंगी, तो जिंदगी जीने का हमें मजा भी नहीं आएगा। तो आपका भाई एक बार दोबारा से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा है, please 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 maximum contribute हमें करना है और मैक्सिमम इसको स्प्रेड करना है। हर जगह, हर जगह ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि भैया हमारी फैमिली का हमारा एक दोस्त इस प्रॉब्लम के अंदर है, हमें उससे बचाना है और हम बचा के रहेंगे। हम जितना हम कर सकते हैं, देखो बचाने वाला तो ऊपर वाला भगवान है, जितना हम कर सकते हैं भाई हमारा फर्ज क्या है, इट मीन्स हम हमारा फर्ज तो अदा करें, ठीक है ना। हमें अपना फर्ज अदा करना है और दिल से अदा करना है। दिल से अदा अगर अपना फर्ज अदा करोगे ना, बिलीव मी, मैं आपको दिखा दूंगा इस बच्चे की जिंदगी जरूर बचेगी। मैं भी प्रे करूंगा, आपने भी प्रे करनी है और भगवान इस बच्चे की जिंदगी बचाएगा। ये दोबारा से सीएस की लाइन के अंदर आएगा और जो इसका स्टेटस है कि wants to achieve something big, ये उस ड्रीम को पूरा करेगा, ये इस ड्रीम को पूरा करेगा। मैं Rohan को एक बात बोलूंगा कि तुम आप उस ड्रीम को पूरा करोगे, तुम्हें बस लड़ना है, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, तुम टेंशन मत लो, ठीक है जी। तो प्लीज लास्ट टाइम फिर दोबारा से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज अपना कंट्रीब्यूशन देना, मैक्सिमम शेयर करना हर बच्चे के साथ, आपके फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और कहीं पर भी जहां जहां आपका सोशल मीडिया है। मुझे ये फील होना चाहिए कि आपने वाकई ही इस बच्चे के लिए कुछ किया है, ठीक है ना। आपने दोस्तों को बताना है, हर ग्रुप में डालना ताकि मुझे लगे नहीं यार बच्चे मेरी बात मानते हैं और एक साथ सारे बच्चे खड़े हैं, चाहे वो सीए के हैं चाहे वो सीएस के हैं, यूनाइटेड होकर इस बच्चे की जान बचाने के लिए हम उसके लिए फंड इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है जी। Thank you so much, God bless you, love you, take care. और गॉड मतलब भगवान आपकी हर इच्छा पूरी करे। पहले हमें इनके लिए कुछ काम करना है, भगवान हमारी इच्छा जरूर पूरी करेगा, ठीक है जी। तो इस बच्चे को हमें ना इस हालात में नहीं रखना, ध्यान रखना, इस हालात में नहीं, इस हालात से हमें बाहर निकालना है इस बच्चे को, बस ये बात ध्यान देना, ठीक है जी। तो उम्मीद करता हूं Rohan बहुत जल्दी सही होगा, हमें अपना फर्ज अदा करना है, बस ये बात ध्यान देना, ठीक है। Take care, God bless you.